आप एक कारोबारी हैं, कोई नौकरी करते हैं, कनाडा में जाके बसना चाहते हैं, कनाडा में रहना चाहते हैं, कनाडा की पीआर लेना चाहते हैं, कनाडा के वसनीक बनना चाहते हैं, आप दो महीने में कनाडा जा सकते हैं। आपको पीआर चाहिए, आपको सेटल होना है, आपको बच्चों को साथ लेके जाना है, किसी भी तरह की कनाडा में सेटल होने की आपको समस्या है, उसका हल निकाल के देंगे। आपको पता है आपके बच्चे की पढ़ाई पे करोड़ों रुपया लगेगा अगर आप उसको कनाडा पढ़ने के लिए भेजते हैं, और यदि आप खुद माइग्रेट हो जाते हैं, आपके बच्चों को पीआर मिल जाती है तो आपके बच्चों की पढ़ाई फ्री हो जाती है। यदि आपके भी बच्चे आठवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं या आपके बच्चों की उम्र चौदह पंद्रह साल है, बच्चा दसवीं तक पढ़ा है, आप चाहते हैं दो साल बाद बच्चे को कनाडा भेजना है, उससे अच्छा है आप अभी पूरे परिवार की पीआर लेके बच्चे को कनेडियन सिटीजन बना सकते हैं, जिससे उसकी पढ़ाई का खर्चा फ्री हो जाएगा। आज उत्तर भारत से बहुत सारे लोग माइग्रेंट हो रहे हैं। रोजी रोटी के चक्कर में हर कोई निकलना चाहता है। आज कारोबार बंद हो रहे हैं, आमदनी कम हो रही है, कंपटीशन का मसला है। लोग एक नया घर बनाना चाहते हैं। हर किसी की एक अलग समस्या है। कोई समाज से दुखी है, कोई कारोबार से दुखी है, कोई अपना लाइफस्टाइल चेंज करना चाहता है। आज लोग आज़ादी चाहते हैं, आज़ादी चाहते हैं भ्रष्टाचार से, आज़ादी चाहते हैं मंदी से। आज कारोबार में आपको भी अगर घाटा पड़ चुका है, आपकी नौकरी जा चुकी है, हर रोज सोचते हैं कि कनाडा कैसे जाया जाए, दो से तीन महीने का समय लूंगा, तीन महीने में आप सारा परिवार कनाडा चले जाएंगे। अभी कौन से वीजे पे जाएंगे? बहुत सारे वीजे होते हैं कनाडा में। आप कारोबार खरीद के जा सकते हैं। आपके पास दो चार करोड़ रुपया है, आप इन्वेस्टर कैटेगरी के अंदर बिजनेस खरीद के कोई उसमें पक्के हो सकते हैं। आप नौकरी करते हैं, आप नौकरी करने के बेस पे जा सकते हैं। यदि आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, आपने कोई बैचलर डिग्री कर रखी है, पिछले पाँच दस साल से कोई नौकरी कर रहे हैं, आप वर्क परमिट पे काम करने के लिए एलएमआई लेके भी कनाडा जा सकते हैं। यदि आप कम पढ़े लिखे हैं तो आप बिजनेस बाय करके जा सकते हैं।
यदि आप शादीशुदा हैं, आपकी बीवी पढ़ी लिखी है, आप Student visa पे भी जा सकते हैं। आपके पास कुछ भी नहीं है, आप विजिटर वीज़ा अप्लाई करके जा सकते हैं। पैसे आपसे तो लिए जाएंगे जब आपका वीज़ा लगेगा। समस्या पेट की है, समस्या मजबूरी जो आन पड़ी है, जो कारोबार बंद हो गए हैं, बच्चों को अच्छा भविष्य देना चाहते हैं, ये समस्याएं हैं। हर रोज प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, कम नहीं हो रही। जो चीज़ एक बार महंगी हो गई कभी सस्ती नहीं हुई। आज पंजाब के लोगों को ये चीज़ समझ लग चुकी है, तभी आज कनाडा के अंदर मिनी पंजाब बन गया है। अगर आप भी उत्तर भारत में कहीं रहते हैं, हरियाणा में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं या दिल्ली के आसपास कहीं रहते हैं और कनाडा में पीआर लेना चाहते हैं, वहाँ रहना चाहते हैं, वहाँ काम करना चाहते हैं, तो हमारे Chandigarh मोहाली ऑफिस में आके मुझे मिलिए। आपकी हर एक समस्या का हल निकालेंगे। आपने विजिटर वीज़ा डाला था, आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया, आपके एक्सप्रेस एंट्री में पॉइंट नहीं बन रहे, आपको कारोबार में घाटा पड़ गया है, आप कनाडा जाना चाहते हैं, वहां आपके दस रिश्तेदार रहते हैं जो रोज फोन करते हैं, एक बार आ जाओ, आगे का काम हम कर लेंगे। ऐसी कोई भी समस्या है, इस वीडियो के साथ मैं आपको एक नंबर दे रहा हूं, इस पे एक मिस कॉल कर दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। हमें Chandigarh आके मिलिए, आपके सपनों को मरने नहीं देंगे। आपका कनाडा जाने का सपना साकार होगा और पैसे लेंगे वीज़ा लगने के बाद। और भी कोई समस्या है कनाडा जाने से संबंधित तो हमें Chandigarh आके जरूर मिलिए। धन्यवाद।